यूँ तो दोस्तों आसमान से बारिश होती है पानी की, बर्फ की, लेकिन जब युद्ध होता है तो आसमान से बरसते हैं आग के गोले, गोलियों की बरसात और बड़ी बड़ी मिसाइलें। जी हाँ, ऐसी खतरनाक एक्टिविटी को अंजाम देने वाले लड़ाकू हेलीकॉप्टर आज की वीडियो में आपके लिए हम लेकर आए हैं। तो फिर देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। एम आई ट्वेंटी फोर कॉम्बैट ये रशियन मेड हेलीकॉप्टर है जिसकी वीडियो मिलिट्री ट्रेनिंग के वक्त बनाई गई है। माइल मॉस्को हेलीकॉप्टर प्लांट में, जिसे सोवियत संघ 1972 से ऑपरेट कर रहा है। ये हेलीकॉप्टर अपने पास लार्ज गनशिप रखता है और इसके अंदर आठ पैसेंजर एक साथ बैठ सकते हैं। अपनी लार्ज गनशिप के साथ ये गोलियों की बरसात कर सकता है और किसी असॉल्ट राइफल से भी ज्यादा तेज गोलियां बरसा सकता है। ये अटैकिंग हेलीकॉप्टर है, low capacity troop transport feature के साथ अपने पैसेंजर्स को हवा में ट्रेवल कराता है। रशियन एयरफोर्स द्वारा लो स्पीड एरियल टारगेट्स को साधने के लिए इसका यूज करता है। इसके साथ सरफेस से बहुत ज्यादा पास होकर भी अटैक किया जा सकता है और लंबी ऊंचाई से भी इसके साथ मिसाइलें दागी जा सकती हैं। इस तरह का पहला हेलीकॉप्टर उन्नीस सौ छियानवे में बनाया गया था और दो हज़ार आठ में इस तरह के हेलीकॉप्टर बनाने का प्रोडक्शन कतार से चालू हो गया। कैमोव के ए फिफ्टी सिर्फ एक बटन दबाते ही जंग लड़ रहे या अफरा तफरी मचा रहे किसी भी टैंक को, किसी भी आर्मी ट्रक को यह हेलीकॉप्टर तोड़-फोड़ कर रख देता है। ये two seater military type Russian helicopter है। इसे स्पेशल टैंक डिस्ट्रॉय के लिए बनाया गया है। जी हाँ, ऐसे टैंक जिनका सरफेस काफी ज्यादा मजबूत होता है और फायरिंग एरिया भी हाई होती है। ऐसे टैंक को काबू में करने के लिए इस हेलीकॉप्टर का यूज किया जाता है और इस तरह के कई सारे हेलीकॉप्टर रशियन आर्मी के पास मौजूद हैं, जिसके साथ आर्मर्ड और नॉन आर्मर्ड टारगेट को साधा जा सकता है। यहाँ all weather operation attacking helicopter है, जिसके विंग्स पर कई सारी गनशिप लगी हुई है। ये माउजर और असॉल्ट राइफल से भी तेज फायरिंग कर सकता है। M I L M I twenty eight दिन हो या रात हो या वेदर किसी भी तरह की हो, अगर अटैक की कंडीशन आ जाती है तब ये helicopter all weather attacking feature अपने पास रखता है और किसी भी तरह की कंडीशन में ये हेलीकॉप्टर बमबारी करने में सक्षम है। ये two seat anti armour attack helicopter है जिसमें no intended secondary transport capability दी गई है और ये दो पायलट के साथ अकेला उड़ता हुआ हेलीकॉप्टर कई सारे लड़ाकू हेलीकॉप्टर पर अकेला ही भारी है। रशियन एयरफोर्स द्वारा बनाए गए इस अटैकिंग हेलीकॉप्टर को अपनी तरह के पुराने अटैकिंग हेलीकॉप्टर से मॉडिफाई करके बनाया गया है और पुराने हेलीकॉप्टर से कई सारे एडवांस फीचर इसमें दिए गए हैं और पायलट्स को इसमें ब्लैक एंड व्हाइट डिस्प्ले पर बहुत दूरी से सब कुछ दिख जाता है जहां इन्हें अटैक करना होता है। मल्टी रोल करते हुए ये 360 डिग्री एरिया में फायरिंग कर सकता है और इसकी नोज के नीचे एक सिंगल गन लगी हुई है जिससे बरसती हुई गोलियों के आगे टिकना काफी नामुमकिन बात है भैया। यूरोकॉप्टर टाइगर जमीन से सिर्फ दो मीटर ऊपर उड़कर हवा में अपने आप को स्टेबिलिटी के साथ उड़ाने वाला और इतनी कम ऊंचाई पर भी मल्टी रोल फीचर रखने वाला ये यूरोकॉप्टर ऐसे ही और भी कई सारे फीचर से लैस है। हजारों की तादाद में गोलियां, बहुत सारी मिसाइल और कई सारे बम अगर एक ही बार में कहीं अटैक के लिए जाना हो तब ये हेलीकॉप्टर बहुत स्पीड दिखाता है। इसके लार्ज गनशिप एरिया में बड़ी बड़ी मिसाइलें लोड की जा सकती हैं और हवा में उड़ाते वक्त इस हेलीकॉप्टर के द्वारा इनकी फायरिंग बहुत ईजिली की जा सकती है। इसमें टारगेट को अच्छी करने के लिए real time camera transmission feature भी है और अपने टारगेट को ये हेलीकॉप्टर का पायलट डायरेक्ट डिस्प्ले में देख सकता है।
ऑस्ट्रेलियन आर्मी द्वारा इस हेलीकॉप्टर को ऑपरेट किया जाता है और क्लोज कॉम्बैट के लिए एडवांस हेलीकॉप्टर से लड़ने के लिए यह अटैकिंग हेलीकॉप्टर ऑस्ट्रेलियन एयरपोर्ट के पास अपनी बड़ी ताकत है। एस यू ट्वेंटी सेवन भारतीय वायुसेना को बहुत ज़्यादा गौरवशाली बनाने वाला ये सुखोई विमान रशियन AIRCRAFT है, जिसे भारत ने भी रूस से ही खरीदा है। सोवियत यूनियन द्वारा उन्नीस सौ पचासी में इस सुखोई विमान को दुनिया के सामने इंट्रोड्यूस किया गया। ये AIRCRAFT एयर में हर तरह की रोटेशन कर सकता है, अपनी बॉडी को गोल गोल भी घुमा सकता है। अमेरिका के एफ़ फिफ्टीन के कंपैरिजन में इसे बनाया गया था और अब ये अपग्रेड होकर दुनिया भर के कई सारे देशों के पास है, जिनमें इंडिया, चाइना, कजाकिस्तान जैसे देश शामिल हैं। इस AIRCRAFT की स्पीड 2500 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है। ये बहुत तेज़ी की स्पीड से अपने टारगेट पर पहुँच भी सकता है और अपने अपग्रेडेड वेरिएंट के साथ हमारे भारत की सेना को भी बहुत ज़्यादा अपग्रेड रखता है। C A I C Z ten युद्ध में गोलीबारी कर रहे टैंक अगर उड़ाने के लिए आप एडवांस फीचर से लैस हेलीकॉप्टर देखना चाहते हैं तो इस हेलीकॉप्टर को देख लीजिए। ये युद्ध में बमबारी कर रहे टैंक्स पर भी भारी पड़ता है। इसे भी अफ्रीकी वायुसेना और आर्मी द्वारा ऑपरेट किया जाता है, जिसमें कई सारे नए जमाने के एडवांस फीचर लगाए गए हैं और बटन दबाते ही ये हेलीकॉप्टर अपने अंदर से ऐसी मिसाइलें छोड़ता है, जिसके बाद किसी भी मिलिट्री बेस में अफरा तफरी मच जाती है। ये वर्ल्ड के top ten most danger attacking helicopter में शामिल है, जिसके अंदर कई सारे सैनिक भी बैठकर उड़ान कर सकते हैं और उन्हें हवा ही में नीचे उतारने की फैसिलिटी मिल जाती है। इस तरह के ग्रुप ऑफ़ हेलीकॉप्टर किसी भी एयरपोर्ट पर या आर्मी पर अकेले ही भारी पड़ सकते हैं, क्योंकि इनका gunship area advance hitech के साथ बहुत ज़्यादा स्पीड अटैकिंग वाला है। डेनल ए एच टू रूवी वॉक। दुनिया में मौजूद लड़ाकू हेलीकॉप्टर की लाइन में ये हेलीकॉप्टर दुनिया के 10 सबसे ज़्यादा खतरनाक हेलीकॉप्टर में शामिल है और इससे साउथ अफ्रीका एयरफोर्स द्वारा ऑपरेट किया जाता है। इस हेलीकॉप्टर में एक साथ दो पायलट इसके कंट्रोल के लिए होते हैं और डिफरेंट हाइट के साथ इसकी सीटिंग इस हेलीकॉप्टर में दी गई है, जिसकी वजह से टारगेट को डिफरेंट एंगल के साथ सही साधने में इस हेलीकॉप्टर के साथ मदद मिलती है। मिलिट्री सिमुलेशन के लिए इस हेलीकॉप्टर का यूज़ किया जाता है और लोड ऐप पर एयर में रहते हुए ये हेलीकॉप्टर क्लोज सपोर्ट गनशिप के साथ क्लोज कॉम्बैट में काफ़ी ज़्यादा हैवी हेलीकॉप्टर है। एंगोलैंड बॉर्डर वार के वक्त इस हेलीकॉप्टर का यूज़ किया जा चुका है और दुनिया के सबसे खतरनाक हेलीकॉप्टर की लाइन में ये बहुत आगे आता है, क्योंकि इसके कारनामे दुनिया देख चुकी है। Mikoyan MiG thirty one Soviet army के ब्लैकबर्ड AIRCRAFT के फीचर को चेंज करने वाला ये फाइटर विमान russia द्वारा सन 1975 में बनाया गया। ब्लैकबर्ड के रिटायरमेंट के बाद सोवियत यूनियन को सन 1980 में इस विमान के द्वारा नई ताकत मिल गई, जिसके साथ हवा में ये बहुत ज़्यादा मज़बूत हो गया। इस विमान की सुपीरियरिटी इसके साथ ले जाने वाले खतरनाक मिसाइलों से दिखती जाती है। 3033 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड रखने वाला ये विमान अनयूजुअली सोवियत यूनियन की अपडेट होती हुई एयर डिफेंस को क्लियरली दिखाता है और मॉडर्न डेस्क के अपग्रेड टेक्नोलॉजी के साथ ये विमान बढ़िया तरीके से ब्लैकबर्ड की जगह को कवर कर चुका है। लीपो फायर पावर कॉम्बिनेशन के साथ ये किंजल और डैगर जैसी खतरनाक मिसाइलों के हाइपरसोनिक transportation के लिए जाना जाता है।
F one hundred eleven A Aardvark 1960 में जब एयरफोर्स पुराने जहाजों से ज़्यादा किसी काम की नहीं बच रही थी, तब इस AIRCRAFT को बनाया गया एफ वन हंड्रेड इलेवन बी को, जो कि बहुत ज़्यादा अपडेट करके बनाया गया था। सुपरसोनिक फीचर के साथ हाई एल्टीट्यूड पर जाने के लिए और तेज़ी से टेक ऑफ़ और लैंडिंग जैसे फीचर के साथ इसका डेवलपमेंट किया गया और कई सारे एडवांस फीचर भी इसकी यूनिट में लगाए गए। सोवियत यूनियन द्वारा इसे इंट्रोड्यूस किया गया और यूनाइटेड स्टेट ऑफ़ अमेरिका ने इसे बनाया। फ़िलहाल इसकी स्पीड दो हज़ार छह सौ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की है और इस तरह के कई सारे विमान यूनाइटेड स्टेट ऑफ़ अमेरिका के पास मौजूद हैं और ये सोवियत संघ की सेना के लिए भी सेवा देते आ रहे हैं। इसमें एडवांस एवियोनिक सिस्टम भी लगा हुआ है। मिकोयान मिग 25 ये world fastest air combat fighter plane में से एक है। इसकी स्पीड 3500 किलोमीटर प्रति घंटे की है और इसे russia द्वारा बनाया गया है और ये 1970 और 80 के दौर में था। S one P double five J C missile को ये अपने अंदर इंटरसेप्टर फीचर्स देता है और इसे स्पेशल दिन हो या रात हो या वेदर कंडीशन कैसी भी हो, हर कंडीशन में लड़ने के लिए और अपने टारगेट को अचीव करने के लिए बनाया गया है। ये विमान टारगेट को तो अचीव कर लेता है, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज स्पीड होने की वजह से कई बार रिस्की भी साबित होता है और मार्क पॉइंट थ्री पॉइंट सिक्स की स्पीड से तो ये बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाता है, लेकिन मार्क पॉइंट थ्री पॉइंट टू पर ये हवा में वाइब्रेट होने लग जाता है, जिससे फाइटर की जान का खतरा भी बना रहता है। अपने इस डिसएडवांटेज के साथ ही दुनिया में मौजूद सबसे सोफिस्टिकेटेड और सेंसिटिव AIRCRAFT में भी आता है और इसके डिसएडवांटेज का सामना एक रशियन पायलट द्वारा किया गया है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो और इनमें से कौन सा हेलीकॉप्टर आप अपने देश की एयरफोर्स में देखना चाहते हैं और कौन सा इनमें सबसे ज़्यादा आपको खतरनाक लगता है, कमेंट में ज़रूर लिखें। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, गुड बाय।